राकेश जी, जनता ने तो अपना जनादेश दे दिया, क्या महसूस हुआ कि क्या परिणाम मतपेटियों में कैद हुआ है आज?
बहुत अच्छी उम्मीद है। जनता ने अपना आशीर्वाद भरपूर दिया और बहुत ही अच्छा महसूस कर रहे हैं कि जनता का प्यार बहुत ही ज़्यादा हमको मिला है, हमारे परिवार को, हमारी पार्टी को, इस गठबंधन दल को। और गठबंधन के हमारे सभी साथियों ने बहुत भरपूर हमारा सहयोग किया, जिसकी मैं सबकी जो है इस बात के लिए सराहना करना चाहता हूँ। सबने जो सहयोग दिया सारे पार्टी गठबंधन के तीनों नेताओं, उनका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ।
आश्वस्त है जीत के प्रति?
पूर्णतः आश्वस्त हूँ।
जीत हार का अंतर कितना माना है राकेश?
अब ये तो ईश्वराधीन है, तो कहा नहीं जा सकता, लेकिन बहुत अच्छा अंतर होगा।
किन मुद्दों के आधार पर लोगों ने वोट दी? और एक स्लोगन आपने जिस रोज आप लोगों ने नॉमिनेशन फाइल किया, आपने कहा था कि मर्सिडीज की, मर्सिडीज वाले की टक्कर एक साइकिल वाले से है, जो जमीन से जुड़ के आपने अपना कैंपेन भी चलाया, उसका कितना असर आपने महसूस किया कि इस मतदान पर पड़ा है?
ऐसा है कि जब मैंने ये कहा, ये सच्चाई भी थी, तो जनता ने बहुत सहयोग मेरा किया, तन से, मन से, धन से, हर तरीके से सब मुझे पैसा भी दे करके लड़ाया। मैं सबका जो है धन्यवाद करना चाहता हूँ, क्योंकि मेरी अपील पे जो है शहर के सारे लोग और Muzaffarnagar जनपद के दूर दूर के लोगों ने मुझे सहयोग किया। मैं उनका आभारी हूँ। जितना उन्होंने, क्योंकि उन्हें लगा कि हाँ हमारा भाई कमज़ोर है, तो क्योंकि मैंने कहा है कि मेरा परिवार बहुत बड़ा है, मेरे परिवार के सब लोग निकल आए, मेरा परिवार हर जाति हर धर्म में है, तो उन्होंने उसको इस चुनाव को अपना चुनाव बना लिया और इधर गठबंधन के हमारे सारे नेता खड़े होकर के सबने अपना भरपूर सहयोग दिया, तो मजबूती से लड़े और मर्सिडीज वाले को निश्चित रूप से जो है चुनाव हराएंगे तेरह तारीख में।
अभी एक बाधा आपके हिसाब से आपने पूरी कर ली, दूसरी बाधा है मतगणना की, आशंकाएं तो उसको लेकर भी जताई जाती है कभी कभी।
ऐसा है, मैंने फिर मैं वही कह रहा हूँ, गठबंधन बहुत मजबूत है और सब नेता बहुत मजबूत है, वो हर तरीके से उसकी पहरेदारी करेंगे, चौकीदारी करेंगे वहाँ बैठ करके, और तेरह तारीख तक वहीं डटा जाएगा, फिर उसके बाद मतगणना होगी तो तब भी जो है जीत के आएंगे, चिंता ना करो।
इस बार ईवीएम की जगह मतपेटियों पे पहरा रहेगा।
हाँ बिल्कुल रहेगा मतपेटी पर।